ये बीजेपी ने बीज बोया है तो वोई सम्हाले आदा के दो बादा एक भी हम औादा वह दो हम तक बाया है तो मिल은 कि अपरेदीं Meter बीजे पी ने बीज बोया है तो वोई सम्हाले अब हड़ी आना चुनाओं से ठीक पहले किसान अंदुलन को मंगलादेश परदर्शन से जोड़ कर विवादित बयान देना कंगना रौत के लिए भाड़ी पर गिया है जिसके बाद भारती जन्ता पार्टी की तरफ से कंगना को जम कर फटकार लगी है हाली में कंगना ने एक प्रमोशनल इवेंट के दोरान किसान अंदुलन को मंगलादेश में होरे परदर्शन के साथ जोड़ते हुआ जिसके बाद भारती जन्ता पार्टी कंगना के इस बयान से किनारा करती दिखी पार्टी ने कंगना को सक्त निर्देश जारी करती हुए कहा है कि भाजबासान साथ सूसरी कंगना रनोत द्वरा किसान अंदुलन के परिपेक्ष में दिया गया बयान पाटी का मत नहीं है। अब कंगना के इस हालिया बयान के बाट कंगरिस के तमाम निताओं ने अपनी परतिक्रियाया दी है। कि ये हमारा मत नहीं है ये उनका वक्तव है। अगर कोई आपकी पार्टी में ऐसी कुछसत मान सकता का व्यक्ति है तो उसको निकाल बाहर करिए। तो भाही मुमताज पतेल कंगना को बीजेपी के लिए सरदर्दी करार दे दिया है। बीजेपी को शायद ये समझ नहीं थी जब उन्होंने कंगना जी को टिकेट दी पर आगे आगे देखिए। उनकी सरदर्दी कैसे बढ़ाती है। उनको आदत है फालतु बयान बाजी करने की और इस तरह का इंसेंसिटिव स्टेट्मेंट खास करके हमारे देश के किसानों के लिए जो सड़क पे उत्रे थे और प्रोटेस्ट कर रहे थे उसको इतनी इंसेंसिटिवली लेना और उसक सम्हाले अब इस मामर में कॉंग्रेस नेता दानिश अली ने कहा है कि बीजेपी और बीजेपी के नेता आपनी संतुलन खो बैठे हैं और कंगना के निश्कासन तक की बात कही है भाजपा आजकल अपना संतुलन खो बैठी है पार्टी भी और पार्टी के नेता भी अगर बीजेपी उनके ब्यान से सहमत नहीं है अगर बीजेपी जिस तरीके का आरोप कंगना रानौत ने इस देश के किसानों पर लगाया है बीजेपी को उस माफी ही नहीं मागनी चाहिए कंगना रौनौत को बीजेपी से निश्कासित करना चाहिए अगर थोड़ी भी शरम भारते जनता पार्टी की लिडर्शिक में इस देश के किसानों के बारे शरम आनी चाहिए कंगना रौनौत को और भारतिय जनता पार्टी को देश के किसानों से माफी मागनी पड़ेगी आपको बता दे कंगना रौनौत लगतार अपने विवाजित बयानों के लिए सुर्ख्यों में बनी रहती है